Hey guys, welcome to my channel Success Sequence, जहाँ पे हम डेली एनालाइज करते हैं nifty और bank nifty में आने वाले मूव और एक्सपेक्टेड लेवल के बारे में। अगर आप मेरे साथ व्हाट्सएप में जुड़े हुए हैं तो मैंने यस्टरडे आपको बताया था आ, कि अगर Nifty nine thousand ninety ten thousand ninety three से नीचे क्लोज होता है तो go short on Nifty with expectation of bearish move tomorrow, most probably gap down. Remember this will be high risk strategy as we don't have any control. Just to make aware that uh, काफ़ी एग्रेसिवली लोग trade ना करें, इसलिए मैंने बताया था। सेम स्ट्रेटेजी मैंने bank nifty में भी बताई थी। अगर आप देखें तो आज का दिन अगर आप देखेंगे तो हम गैप डाउन वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो आप देख सकते हैं मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग अपने को देखने को मिली थी और मार्केट में अच्छा खासा नीचे की तरफ का डिटोरिएशन अपने को देखने को मिला था। अगर आपने मेरा कल का वीडियो ध्यान से देखा हो तो मैंने आपको बताया था कि अगर आपको यहाँ पे बेरिश क्रॉस ओवर मिलता है जो फिब मूविंग एवरेजेस है और ये उसमें आपको डाइवर्जेंस देखने को मिलता है तो डेफिनेटली आप अपने Bearish position को होल्ड कर सकते हैं और आप टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते थे। जो मैंने मैक्सिमम टारगेट बताया था वो था 9985 के लेवल का, लेकिन अगर आप देखें तो मार्केट अच्छा खासा नीचे आने के बाद थोड़ा बहुत प्राइसेस में रिजेक्शन देखने को मिला। अगर आपने इस लेवल पे भी प्रॉफिट बुकिंग करी है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला है। हालांकि आज अगर आप देखें तो मैंने इसमें भी आपको टारगेट दिए थे। ये देखिए, ये है आज का, मैंने बताया था go short on Nifty below ten thousand thirty with target of ten thousand sixteen, ten thousand five, nine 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 six and top loss of ten thousand thirty five. तो नाइन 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 सिक्स के सिवा सारे लेवल्स हमारे अचीव हो गए थे, तो उसमें भी अच्छा खासा गेन था। Nifty के साथ साथ bank nifty में भी मैंने बताया था कि you can go short on a bank Nifty below two four eight one six with target of two four seven two zero, stop loss two four eight two zero और स्पॉट लेवल जिसके बारे में मैंने बताया था। और ये भी बताया कि those who are already short as per my videos उनको फर्दर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बट वो अपने गेन्स को ट्रेल कर सकते हैं। तो इस, इस पोजीशन के साथ अगर किसी ने अपने गेन को ट्रेल किया होता तो nifty और bank nifty में भी उनको अच्छा खासा प्रॉफिट आज अगर मेरे साथ जुड़े हुए होते व्हाट्सएप में और या तो कल का वीडियो उन्होंने ठीक से देखा होता तो डेफिनेटली उनको होता। दूसरा, हमने आईओसी में आज एक trade लिया था जिसमें मैंने स्विंग trade पाँच सात दिन के मैंने जो रिकमेंडेशन देता हूँ उसमें मैंने बताया था कि इंडियन ऑयल अच्छा लग रहा है, 380 का स्टॉप लॉस रख के 390 के टारगेट के लिए आप एम कर सकते हैं। 390 के ऊपर एक अच्छा खासा मूव भी मिल सकता है। तो अगर आज आप आईओसी में देखें तो 395 का मूव बनाया था तो 390 एक्सपेक्ट कर रहे थे, 395 मिल गया, तो डेफिनेटली अच्छा मूव है। हालांकि 387 पे क्लोज हुआ है, अभी भी इसमें पोटेंशियल है काफ़ी ऊपर जाने का, थोड़ा बहुत डिप आ सकती है लेकिन अल्टीमेटली मुझे लगता है इसमें भी एक ऊपर का मूव बनता है। तो ये थी मेरी आज की स्ट्रेटेजी। आज के दिन में फिर मैंने कल के लिए क्या स्ट्रेटेजी बताई ये भी मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। दोस्तों, मैंने बताया था मेरे सब्सक्राइबर को कि आप nifty और bank nifty में लॉन्ग जा सकते हैं प्रोवाइडेड कुछ लेवल होल्ड करें, जो लेवल होल्ड किया है। तो मैंने बताया था go on long, go long on a bank Nifty if close is, if near closing it trades about twenty four six six zero. So आप देखें ट्वेंटी फोर सिक्सटी फाइव पे क्लोजिंग हुई है तो उसके ऊपर क्लोज हुआ है, तो डेफिनेटली इसमें मैंने लॉन्ग जाने का लिए रिकमेंडेशन दिया था। Nifty Bank Nifty के साथ साथ Nifty में भी मैंने बताया था कि 9980 से ऊपर ट्रेड करता है तो आप इसमें भी बुलिश मूव टुमारो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि कल फ्राइडे है, जनरली फ्राइडे को आपको बुलिश मूव देखने को नहीं मिलता, लेकिन इंपॉर्टेंट लेवल्स पे वो ट्रेड कर रहा है। और मैं आपको आ, मेरे रैशनल बताऊंगा कि क्यों मैं कल बुलिश मूव एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि कल हम क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं in spite of being Friday bullish move देखने को मिल सकता है। चांसेस ज़्यादा है, ज़रूरी नहीं है कि मिले, लेकिन मेरे पास जो मेरे रैशनल है मैं आपके साथ डेफिनेटली शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों, जब भी मार्केट में बेरिश क्रॉसओवर बनता है तो एक बार मार्केट 13 डेज़ के exponential moving average के आस पास आते आपको दिखता है। तो मान लीजिए कल अगर मार्केट नीचे की तरफ भी जाता है तो 9985 के लेवल से आपको वहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ का रिजेक्शन देखने को मिल जाएगा। फर्दर नीचे जाएगा तो आप देख सकते हैं एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 9965। तो मैक्सिमम डाउन साइड कल के लिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ 9965, लेकिन अगर मार्केट यहाँ से ऊपर खुलता है तो आप ऊपर एक्सपेक्ट कर सकते हैं एटलीस्ट टेन थाउजेंड एटी तक का लेवल आप कल के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वैसे होता है तो। हालांकि आज अगर आप देखें तो macd में भी बेरिश क्रॉस ओवर एक्सेलरेट हुआ है नीचे की तरफ और rsi का लेवल भी नीचे की तरफ जा रहा है। लेकिन अगर आप इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि rsi के rsi का इस लेवल पे अच्छा सपोर्ट है। मतलब आप यहाँ पे चीज़ों को देखिए, यहाँ पे मार्केट नीचे आया, एट डेज़ के exponential moving average से ऊपर क्लोज हुआ तो नेक्स्ट डे आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली थी। हालांकि मार्केट आज नीचे की तरफ ओपन हुआ है, लेकिन उसको नीचे के लेवल पे रिजेक्शन देखने को मिला है, that is bullish rejection. तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट कल गैप अप ऊपर ओपन होना चाहिए एक बार, या तो आपको बुलिश मूव मिलेगा या तो आपको गैप अप ओपनिंग मिल सकती है। और दूसरा ये रिस्क रिवार्ड फेवरेबल trade है। मार्केट जो नीचे मैक्सिमम डाउन साइड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो 9980 एक तो इंपॉर्टेंट लेवल है ही, दूसरा 9985। तो यहाँ से डाउन साइड लिमिटेड है, लेकिन ऊपर की तरफ काफ़ी मूव बन सकता है, प्रोवाइडेड आपको यहाँ पे बुलिश क्रॉस ओवर देखने को मिले। हालांकि मेरा मानना है कि ऐसा होना चाहिए और कल एक ऊपर की तरफ का मूव आपको देखने को मिल जाना चाहिए। तो रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से हमने ये trade लिया है, देखते हैं इसका क्या रिजल्ट रहता है। बात कर लेते हैं option एक्टिविटी रेंज की। दोस्तों Nifty में option एक्टिविटी रेंज जो बनती दिख रही है वो हाई वोलेटिलिटी है, मार्केट में अच्छे खासे स्ट्राइक प्राइसेस एक्टिव होते हुए दिख रहे हैं। तो 9200 से 10500 की option एक्टिविटी रेंज बनती दिख रही है। ऊपर की तरफ 500 पॉइंट्स, नीचे की तरफ 800 पॉइंट्स। अब देखते हैं कि एक्चुअल में ये 500 और 800 पॉइंट्स में पोजीशन क्या बनी है। तो दोस्तों क्योंकि आज मार्केट डाउन गया था तो मोटा मोटा आपको बेरिश मूव ही दिखना था, लेकिन जो percentage change in open interest है और एक्चुअल जो पोजीशन बनी है वो इतनी सिग्निफिकेंट नहीं है, जो भी अपने जो बुलिश मूव हम कल एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसको जस्टिफाई करती है। दूसरा अगर आप देखें कॉल राइटिंग हुई है nine thousand nine nine five zero से लेके टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लेवल पे, और बाकी सारे जो भी स्ट्राइक प्राइसेस हैं उसमें कॉल लॉन्ग कवरिंग और कॉल राइटिंग आपको देखने को मिल रही है, जो कि एक bearish move expect market participant कर रहे हैं। और पुट में मैं बात करूँ तो पुट में फ्रेश Bearish position बनी है क्योंकि आज मार्केट इतना नीचे गया था और पुट शॉर्ट कवर होते हुए दिख रहे हैं, जो भी एक बेरिश मूव दर्शाता है।
तो ओवरऑल option एक्टिविटी रेंज आपको एक बेरिश मूव दिखा रही है, लेकिन लेवल्स अट्रैक्टिव है, इसीलिए हम इसमें बुलिश जाने का सोच रहे हैं। और दूसरा, जब मार्केट इतना अच्छा खासा गिरता है तो आपको option एक्टिविटी रेंज क्लियरली चीज़ें एनालाइज करके नहीं देती, उसमें आपको बेरिश मूव ही बनता दिखता है। तो मेरा मानना है कि मार्केट में कल ऊपर की तरफ का मूव देखने को मिल जाना चाहिए। अब देखते हैं bank nifty क्या सजेस्ट कर रहा है और उसमें क्या मूव बनता आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों bank nifty की option एक्टिविटी रेंज देखेंगे आप तो ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड से ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड तक की option एक्टिविटी रेंज बनती दिख रही है। कल का अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो तो आपको आज मेरे व्हाट्सएप के लाइव अलर्ट की भी ज़रूरत नहीं पड़ी होगी। एग्जैक्टली जैसे मैंने बताया था, मार्केट ने थर्टीन डेज़ के exponential moving average पे सपोर्ट लिया और वहाँ से प्राइसेस में रिजेक्शन देखने को मिला। तो ये भी एक दर्शाता है कि मार्केट ने जो बेरिश क्रॉस ओवर का अपना टारगेट था उसको अचीव कर लिया है और इसीलिए कल अपने को एक ऊपर की तरफ का मूव देखने को मिल सकता है। मेरा मानना है जब भी मार्केट में ऐसा होता है, लेकिन दोस्तों दो चीज़ें इसमें, जब भी मार्केट में बेरिश क्रॉस ओवर बनता है, एट डेज़ के exponential moving average के नीचे मार्केट क्लोज होता है तो डेफिनेटली फिर थर्टीन डेज़ के exponential moving average की तरफ मार्केट जाता है। लेकिन वे इतना लेवल इतना क्लोज है तो रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है वो बुल्स के फेवर में है। तो आपको चीज़ों को अच्छे से एनालाइज करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपको थोड़ा कन्फ्यूजन भी हो सकता है। तो एट डेज़ के exponential moving average के नीचे भले क्लोज हुआ है, लेकिन नीचे जाने का जो मूव है वो काफ़ी कम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा रूम है मार्केट को नीचे की तरफ जाने के लिए, लेकिन ऊपर की तरफ जाने के लिए मार्केट को अच्छा खासा रूम है। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाता है तो आप एटलीस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक के लेवल कल के लिए। वहाँ से भी अगर मार्केट ऊपर जाता है, बुलिश क्रॉस ओवर बनता है, डाइवर्जेंस दिखता है, तो आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ऊपर तक के लेवल भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Most probably twenty five thousand six पे आपके आपको थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है as far as bank Nifty is concern. अगर मैं बात करूं कि क्या पोजीशन बनी है, तो अब जो हम बात करेंगे वो नेक्स्ट सीरीज़ की बात करेंगे। तो आज जो पोजीशन बनी है वो रोल ओवर हुई होगी नेक्स्ट पोजीशन में जिन्होंने बनाई होगी। तो यहाँ पे कॉल राइटिंग देखने को मिल रही है, अच्छे खासे रोल ओवर देखने को मिल रहा है। तो कॉल राइटिंग सजेस्ट करता है stable to bearish move. Twenty four eight hundred से लेकर twenty four five twenty five five hundred तक फ्रेश Bearish position बनती दिख रही है, स्टेबल टू Bearish position बनती दिख रही है। और अगर आप पुट में देखेंगे तो पुट में भी फ्रेश Bearish position बनी है, मतलब bearish position basically roll over हुई है। और ट्वेंटी फाइव वन हंड्रेड एक अटूला लेवल है जहाँ पे पुट शॉर्ट कवरिंग जो भी एक Bearish मूव दर्शाता है। तो ओवरऑल देखिए option एक्टिविटी रेंज बता रही है कि मार्केट में नीचे की तरफ का मूव देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट में आज bank nifty में अच्छा खासा नीचे की तरफ का मूव हमें मिला है, अच्छा गेन भी हमें हुआ है। तो डेफिनेटली मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने अग्रेसिव पोजीशन बनाई होगी, तो इसमें आपको प्राइस इतनी जल्दी डिटोरिएट होती है तो आपको इसमें Bearish मूव बनता दिख रहा है। हालांकि मैंने बताया लेवल अट्रैक्टिव है, इसीलिए हम बुलिश मूव कल के लिए एक्सपेक्ट कर रहे हैं। टारगेट्स और हाँ कैसे उसको ट्रेल करना है वो भी मैंने आपको बता दिया। क्रॉस ओवर को मॉनिटर करिए, अगर बुलिश क्रॉस ओवर बनता है, डाइवर्जेंस रहता है, होल्ड करिए। डाइवर्जेंस अगर टूटता जाता है थोड़ी सी पोजीशन लिक्विडेट करिए। इंपॉर्टेंट लेवल पे आके अगर रेजिस्टेंस दिखता है अपनी फर्दर पोजीशन को लिक्विडेट कर दीजिए। तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप अगर आप करेंगे तो आप अपने जो प्रॉफिट है उसको अच्छे से ले पाएंगे।
तो दोस्तों ये हो गया आज का nifty और bank nifty का analysis. स्टॉक्स में भी मैं अभी काफ़ी सारी strategies टेस्ट कर रहा हूँ, जैसे जैसे मैं आएगा, मैं जैसे जैसे मैं इसमें और इम्प्रूव करता जाऊँगा, हम थोड़े ऊपर की तरफ के टारगेट्स विद मैं, मैं मिनिमम पॉसिबल रिस्क के साथ वाले strategies भी इंप्लीमेंट करना चालू करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करें। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, मैं एज ऑलवेज आपको टाइमली रिप्लाई दे दूंगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.